इस हमले के पीछे इसराइल का हाथ बताया है हाला कि इसराइल ने इस पर फिल हाल चुप्पी साधी हुई है माना जा रहा है कि इसराइल इस हमले की जिम्मेदारी लेने से बच रहा है दावा है कि इरानी दूतावास पर हमला कर इसराइल से बहुत बड़ी चूक हो गई है महीं प्रतिशोद की आग में जुलस रहे इरान ने भी तूरंद तीखी प्रतिक्रिया देते हुए इसराइल से इस हमले का बदला लेने की कसम खाई है जाहेदी के जनाजे में शामिल हुए इरान के सेना प्रमुक जनरल मुहम्मद बागेरी ने हुमकार भरी है उन्होंने कहा है कि इरान ये तै करेगा कि बदला कब और कैसे लेना है उन्होंने कहा कि ओपरेशन का समय प्रकार और योजना हम बनाएंगे और ये इस तरह की होगी कि इसराइल अपने किये पर पश्टाएगा ये निश्चित होगा बता दे कि इरान ने तैश में आकर इसराइल को धमकी नहीं दी है बलकि खतरनाक हथियारों का ट्रिगर लिए बैठे इरान के पास वाकई तबाही मचाने वाले हथियार है ये एरान के खुखार हतियार लाल सागर को पार कर इसरायल पर हमला करने का भी माद़ा रखते हैं इरानी समाचार एजनसी आईएस अने ने अपनी रिपोर्ट में खुलासा किया कि अगर इसरायल और इरान में जंग होती है तो इरान के पास लंबी दूरी के कई खतरनाक हतियारों का जखीरा है जो कि इसराइल का नक्षा बदलने का दमखम रखते हैं रिपोर्ट के मुताबिक इरान के पास इसराइली सरजमी पर हमला करने के लिए पर्याप्त दूरी वाली नौपरकार की मिसाइले हैं न्यूज अगेंसी ने कई इरानी बेलिस्टिक मिसाइलों का खुलासा किया है ऐसा दावा किया जा रहा है कि इरान ड्रोन और क्रूस मिसाइलों की मदद से हमले की योजना बना रहा है अब आपको एक-एक इरान की उन नौ खतरनाक मिसाइलों के बारे में वताते हैं जिनको लेकर दावा किया जा रहा है कि तिलमिलाए एरान के एक फैसले से ये मिसाइले सीधे इसराइल में तबाही ला सकती हैं सैजल मिसाइल ये 2000 से 2500 किलो मीटर की दूरी तक निशाना लगाने में सक्षम है इसकी अधिक्तम स्पीड 12 से 14 मैक है हुर्रम शहर चार और्फ खैबर मिसाइल जो की मैक 5 की रफ़तार से 2000 किलो मीटर की दूरी तक निशाना लगाने में सक्षम है E.M.A.D. मिसाइल 2 से 7 मैक की रफ़तार से 2000 किलो मीटर की दूरी तक लक्षे को भेदने की शमता रखती है शहाब 3 मिसाइल मैक 7 की स्पीड से 2000 किलो मीटर तक दूरी तक दुश्मन पर हमला करने में सक्षम है कादर मिसाइल मैक 9 की रफ़तार और 1950 किलो मीटर तक लक्षे पर निशाना लगाने का मादा रखती है वहीं पावे मिसाइल 900 किलो मीटर पती घंटे की रफ़तार से 1650 किलो मीटर की रेंज में हमला करने में सक्षम है खैबर शिकन मिसाइल 1450 किलो मीटर तक दुश्मन को भेदने में सक्षम है दावा है कि ये 5000 किलो मीटर पती घंटे की रफ़तार से जा सकती है फते टू मिसाइल मैक पांच की रफतार और 1400 किलोमीटर तक दुश्मन के ठिकाने को निशाना लगाने में सक्षम है हाज कासिम मिसाइल मैक पांच की रफतार से चलने वाली ये मिसाइल 1400 किलोमीटर की दूरी तक दुश्मन के ठिकाने को निशाना बना सकती है मालुम हो की दूतावास पर हमले के बाद से इरान बौखलाया हुआ है इरानी विदेश मंत्राले ने हमले के बाद तीखी प्रतीक्रिया देते हुए कहा है कि इरान इसराइल की एर स्ट्राइक का जवाब देने और हमलावर को दंडित करने का अधिकार रखता है वहीं इरानी राश्पती इबराहिम राइसी ने भी तल्ख लहजे में इसराइल को हमले के लिए भारी कीमत चुकाने की नसीहत दी है इसके अलावा टॉप इरानी मिलिटरी एडवाईजर जनरल रहीम सफवी ने चेताते हुए कहा कि हमले के बाद से इसराइल का कोई भी दूतावास अब सुरक्षित नहीं है इरान इसराइल को दूतावास के हमले का आई ना दिखाने का आम मादा रखता है झाल झाल झाल